सभी को मेरा नमस्कार। बीइंग विमेन की विशेष प्रस्तुति स्वयं सिद्धा सफ़र, आम से खास तक सीरीज़ के इस नए एपिसोड में आपका हार्दिक स्वागत है। आज के इस एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं इलाहाबाद की एक असाधारण महिला, श्रीमती अनीता श्रीवास्तव जी के बारे में। अनीता श्रीवास्तव जी ने एक ऐसा सफ़र शुरू किया जिसने उन्हें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक पेशेवर हॉकी खिलाड़ी के रूप में भारत का प्रतिनिधित्व करने के लिए प्रेरित किया। बचपन से ही वे एक होनहार छात्रा थी। उनका पालन पोषण ऐसे परिवार में हुआ जहाँ शिक्षा को बहुत महत्व दिया जाता था। छोटी उम्र में अपनी माँ को खोने के बावजूद अनीता जी को अपने पिता और चार भाइयों से ताकत मिली, जो जीवन भर उनके साथ खड़े रहे। शिक्षा ने उनके भविष्य को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। डबल एमए, पीएचडी और तबला में प्रभाकर के साथ अनीता जी की शैक्षणिक उपलब्धियाँ सीखने के प्रति उनके समर्पण को दर्शाती हैं। हालाँकि उनका जुनून शिक्षा से परे था। उन्होंने साहित्यिक प्रकाशन रेवंत पत्रिका के शुभारंभ के साथ साहित्य को अपनाया, जिसने अब बारह सफल वर्ष पूरे कर लिए हैं। वो लेखकों और उनके कार्यों को बढ़ावा देने के अपने समर्पण के लिए जानी जाती हैं। अनीता जी का प्रभाव साहित्य और खेल तक ही सीमित नहीं था। वे रेयान मंच के माध्यम से सामाजिक कार्यक्रमों में भी सक्रिय रही हैं। इस मंच से प्राप्त उल्लेखनीय पुरस्कारों में से एक है रेयान अस्मिता सम्मान, जो हर साल 24 महिलाओं को दिया जाता है। इस पुरस्कार की खासियत यह है कि इसका फोकस गृहिणियों पर है, जो अपने परिवार की खातिर अपने सपनों का त्याग करती हैं। यह लखनऊ में एक प्रसिद्ध सम्मान बन गया है, जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी की गुमनाम नायिकाओं का सम्मान करता है। सांस्कृतिक और साहित्यिक जागरूकता फैलाने के प्रति उनके समर्पण ने उन्हें 28 देशों में पहुंचाया है, जहां उन्होंने कवि सम्मेलन और दिल्ली विश्व पुस्तक मेले जैसे कार्यक्रम आयोजित किए हैं। रेवांत के माध्यम से वह साहित्य सम्मान भी प्रदान करती हैं, जो साहित्यिक उत्कृष्टता को मान्यता देने वाला पुरस्कार है। अपनी सभी उपलब्धियों के बावजूद अनीता जी एक विनम्र और समर्पित व्यक्ति हैं। उनके शौक में पूजा पाठ, मंदिर जाना और नृत्य करना शामिल है।
वे हर दिन कुछ नया सीखने और आजमाने में विश्वास करती हैं और यह जिज्ञासा उनकी आत्मा को युवा और गतिशील बनाए रखती है। हर जगह की महिलाओं के लिए उनका संदेश स्पष्ट है, अपने बच्चों को शिक्षित करें, क्योंकि एक शिक्षित व्यक्ति दस अन्य लोगों को सशक्त बना सकता है। शिक्षा और उत्थान के प्रति उनकी प्रतिबद्धता उनके सामाजिक कार्यों और व्यक्तिगत जीवन में झलकती है। अनीता जी का हॉकी से जुड़ाव 1974 में शुरू हुआ, जब वह राज्य स्तर पर कबड्डी और बास्केटबॉल में पहले ही बेहतरीन प्रदर्शन कर चुकी थी। लेकिन किस्मत ने उन्हें हॉकी की ओर खींचा, जहां उन्हें अपना असली लक्ष्य मिला। वह उत्तर प्रदेश में जिला महिला हॉकी संघ की सबसे कम उम्र की सचिव बनी। हमेशा अपना हौसला ऊंचा रखो, तुम अजय बन जाओगे। इस विश्वास से उन्होंने हर चुनौती से पार पाया है, जिससे उन्हें खेल, शिक्षा और सामाजिक कार्यों में उत्कृष्टता हासिल करने में मदद मिली है। अनीता श्रीवास्तव जी प्रेरणा की एक किरण है, जो साबित करती हैं कि दृढ़ संकल्प और जुनून के साथ कोई भी बाधाओं को तोड़ सकता है और दुनिया पर एक अमिट छाप छोड़ सकता है।